बिस्मिल्ला रहाराहिम अस्वाम उलेकुम टौल आफ यू लीगल सर्विसिस चैनल पर हम आपको खुशामदीर केते हैं आज का हमरा टोपिक रेटेट टु दे एंग्लिश फार लीगल इस्टुडीस से और आज का हमरा जो टोपिक है वो है लीगल लेटन टर्म्स लेंग्व लेंग्विज अफ द लाव में शामिल किये गए वो कौन से हैं और वो क्यों शामिल किये गए सबसे पहले डिसक्स करते हैं लेंग्विज विड़ वाउ एंड लेंग्व लीगल ओपीनियन संस्ट द बिगनिंग आप रिकॉड़डेट लाव अब इसका मत्रव यह हुआ कि जो लेटन टर्म्स हैं वो कब से शामिल लेंग्व लेंग्विज अफ लाव में लेटन टर्म्स जो हैं वो जब से रिकॉर्ड़ड लॉग को रिकॉर्ड करना शुरू हुए वो जब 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 ज़ज्मेंट्स लिखना उन्होंने शुरू किया तब से लेटन टर्म्स को य लिखना शुरू की कैसे स्ट्रीज को जज्जमेंट्स को तब से उन्होंने लेटिन टेर्म्स का सहरा लिया उसके बाद करने का सिंप्लिफाय करने का ट्रेंड एड़ प्लैंग्लिश इन कम्यूनिकाशन और रिटन लो और रिटन लो और कम्यूनिकेशन में प्लैन लेंग्वेज इंग्रिश लेंग्वेज को एड़ाप्ट करने का ट्रेंड चल रहा है आज कल ताकि सब को समझ आ सके यह इंग्रिश आ रहा है कि वह लेकल ट्रेंड लीको करेंद्वाइश का हिस्सा एं क्यूंकि यह लीगर इंग्लिश का हिसान और लीगल English नहीं लेंगि लेतेंग्स में यहां प्रास्टन के जो का मले यूज़ करते हें है जो कि मंकल पर बेनियु अब एब इनिश्यो कैसे यूज़ होता है कोट प्रोसीडिंग्स में, कैसे यूज़ करते हैं, लोयर्स कैसे होता है, जज्जमेंट में कैसे यूज़ होता है, इसमें क्या हुआ कि मेरा क्लाइंट जो है वो शुरुवाज से ही इनसेंट था पर पुलीस ने जूटी एफईर क्लाइंट के ऊपर काट ही है तो इसमें यह भी निशियो यूज होगा क्योंकि कोड़ प्रसीडिंग्स जब हम करते हैं वहाँ पर लीगल इंग्लिश को यूज करते हैं इस कंपेर टू प्लैन इंग्लिश नेक्स्ट नमबर टू पे एक्टस वियस एक्टस रियस गिल्टी एक्ट आप सबने सुना अब जिन जिनका लोग से तालुक है क्योंकि एक्टस रियस हर एक केमिनल केस में लाजमी यूज होता है एक्टस रियस यूज होते रहते हैं कि एक्टस रियस क्या है गिल्टी एक्ट क्या है जो अक्यूज्ट परसन है उसका उसके बाद हम आते हैं एड हो एड होग होता है for a special purpose or occasion, किसी special purpose जा किसी special occasion के लिए किसी को appoint करें या ऐसी कोई चीज करें उसको हम add-hoc करते हैं जैसे कि add-hoc judges appoint होते हैं supreme court में for a special purpose cases को dispose of करने के लिए speed में add-hoc judges की जैसे appointment होती है वैसे ही add-hoc की भी meaning है for a special purpose, for a special occasion उसके बाद हम आते हैं add-hoc to the same result of purpose कि कोई हम चीज कर रहे हैं तो हम उसकी उमीद रखते हैं कि इसका जो result होगा वो भी वेसाई होगा जैसा हम कर रहे हैं same result होगा है, जैसे कि contracts होते हैं, contracts में होता है for example, हम कहते हैं कि आप जो यह घर paint करके दें मैं आपको 500 rupees दोंगा, for example, हम यह सोचते हैं कि यह सारा घर paint हो जाएगा, फिर हम आप 500 देंगे, तो इसका मतलब क्यों क्यों होगा? for the same result, add idem, for the same result, same result के लिए हम आपको payment करेंगे, यहां पर contracts में अक्सेर एड इडम यूज होता रहता है, अब हम आगे चलते हैं, amicus cura, amicus cura, friend of the court, बहुत होता है, खास तोर पर जो special cases होते हैं, उनमें amicus cura की जरुरत भी पड़ती है, amicus cura का जो, की जो लफजी माना है, literal meaning है, वो है, friend of the court, अब friend of the court कौन होता है, जो court को assist करता है, जो court की help करता है, कुछ cases ऐसे होते हैं, जिनमें friend of the court, amicus cura की जरुरत पड़ती है, एक expert opinion की जरुरत पड़ती है, फिर जो related fields से expert होता है, for example, कोई ऐसा case है, जहां पर हमें एक neutral शक्स की जरुरत है, जो की medical में expert है, जो की climate change में expert है, या किसी भी चीज़ में expertise रखता है, और हमें concerned case में उसकी जरुरत है, तो फिर court उसको appoint करती है, एज़र amicus cura, friend of the court, या बहुत सारे वुकलाभी court की help करने के लिए, बहुत बड़ बड़ी judgments में, senior advocates जो होते हैं, उनको supreme court में, या high court में, court amicus cura, appoint करती है, यहां तक जो हमारा आज का lecture था, legal latent terms का complete हुआ, यह जो latent terms हैं, यह हम इंशालाँ next lecture में continue करेंगे, latent terms जो की commonly used होते हैं, वो सारे के सारे हम, इंशालाँ next lecture में complete करेंगे, या जरुत पढ़ी तो part 3 भी हम इस वीडियो का बनाएंगे, thank you for watching, अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई, तो can really like करें, comment करें, और अपने दोस्तों के साथ share करें, अल्हाफिस.